I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम क्या पढ़ने वाले गाइस, जो नरेशन है Direct and Indirect Speech, उसके part-1 को हमने डिस्कस कर लिया गाइस, ये वीडियो आप देख सकते हैं। आज हम उसका part-2 पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और आज हम देखने वाले हैं जो इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं उसको कैसे Direct स्पीच से Indirect स्पीच में हम चेंज करते हैं। ऑप्टेटिव सेंटेंस होते हैं, कुछ एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होते हैं, इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं गाइस। तो सारे सेंटेंस को हम कैसे चेंज करेंगे आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं, ठीक है गाइस। ओके, एक एक स्लाइड में आपके सामने रखता हूं। देखिए यहां पर हेडिंग आप पढ़ सकते हैं, Direct and Indirect Speech for interrogative sentences, ठीक है। अब ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस क्या होते हैं गाइस, देखो two type of interrogative sentence. ऐसे सेंटेंस जिसकी मदद से हम किसी से कोई सवाल पूछते गाइस, सवाल करते, वो होते हैं हमारे इंटरोगेटिव सेंटेंस। और ये इंटरोगेशन का ऐसा मार्क उसके लास्ट में ऐसा लगा हुआ होता है, ठीक है गाइस। देखो ठीक है, तो टू टाइप के इंटरोगेटिव सेंटेंस यहाँ पर हम देखने वाले हैं। एक होता है गाइस यस नो कैटेगरी का इंटरोगेटिव सेंटेंस, जिसका ऐसे सवाल जिसका जवाब आप यस या नो में दे सकते हैं, is called yes no category interrogative sentence. और कुछ सवाल ऐसे होते हैं जिसका आप यस या नो में जवाब नहीं दे सकते, आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है गाइस। जैसे कि यहां पर लिखा है फैम, ऐसे सेंटेंस को बोलते हैं W H family interrogative sentences, है ना। जैसे कि अगर मैं आपको बोलूं डू यू लाइक पिज्जा, क्या आपको पिज्जा पसंद है, तो आप इसका जवाब यस नो में दे सकते हैं गाइस, ठीक है। तो ये हो गया आपका यस नो कैटेगरी का इंटरोगेटिव सेंटेंस। लेकिन अगर मैं आपको बोलूं व्हाट इज योर नेम, तो आप इसको यस नो में नहीं बोल सकते, you will have to explain, okay, आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। मैंने बोला वेयर डू यू लिव, आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। ये डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड से स्टार्ट हुए गाइस, जैसे हो गया व्हाट हो गया, वेयर हो गया, हाउ, व्हेन, हु, वाई, इस टाइप के वर्ड से स्टार्ट होते हैं ये सेंटेंस, ओके। इनको एक्सप्लेन करना पड़ता है गाइस, ओके। और इनकी क्या खासियत होती है यस नो कैटेगरी के सेंटेंस की, ये हेल्पिंग वर्ब से, जैसे do, did, is, am, are, has, have, had, इस टाइप की हेल्पिंग वर्ब से, can, could, may, might, in helping verb से स्टार्ट होते हैं गाइस, ओके। तो ये दो टाइप के इंटरोगेटिव सेंटेंस हमने देख लिया, ठीक है ना, ओके। अब आप देख, देख रहे होंगे कि अगर ये हमारा कोई इस टाइप का इंटरोगेटिव सेंटेंस, ये जो एक्सक्लाम, ये जो दो इन्वर्टेड कॉमास है इसके अंदर अगर आ जाए हमारी Direct स्पीच में, तो उसे कैसे हम Indirect स्पीच में चेंज करते हैं। तो एक चीज ध्यान में रखना है, जब भी ये सेंटेंस आपके इन दो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आ जाए तो आपको इफ या वेदर कोई एक कंजंक्शन आपको लगानी होती, तब आपको दैट नहीं लगाना है गाइस, ओके। और जो आपके जो डब्ल्यू एच वर्ड अगर आ जाए, इस टाइप का कोई सेंटेंस आ जाए आपके Direct स्पीच में इन इन्वर्टेड कॉमास के बीच में, तब आप कौन सी कंजंक्शन यूज करते हैं, ये जो डब्ल्यू एच फैमिली का जो वर्ड है ना, what, where, how, when, where, इस टाइप के वर्ड को ही आप क्या करते हैं, डब्ल्यू एच फैमिली का के वर्ड को ही आप कंजंक्शन की तरह यूज करते हैं, वहां दैट वगैरह नहीं लगाना होता है, ठीक है। अभी और समझ में आएगा गाइस, ओके। आगे देखो, इन दिस केस, और इन केस में सेट टू और या सेड, ये क्या बन जाता है, बिकम्स आस्क्ड, उसको आस्क्ड में चेंज कर लेते हैं गाइस। इसके पहले हमने क्या देखा था, सेट टू बन जाता है क्या, टोल्ड में चेंज हो जाता है, लेकिन यहाँ पर सेट टू या सेट को आस्क्ड में चेंज कर लेते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंस अगर आपके इन्वर्टेड कॉमास के बीच में आ जाता है Direct स्पीच में तो। ओके, देखो अभी और क्लियर हो जाएगा इस। देखो एक एग्जांपल है गाइस, क्वेश्चन नंबर वन, आपको ये सेंटेंस दिया हुआ है और बोला है चेंज Direct टू Indirect, मतलब Direct स्पीच में ये लिखा हुआ है, इसको Indirect स्पीच में चेंज करना है गाइस। ओके, तो अगर मैंने बोला ही सेड, उसने कहा, क्या कहा, व्हाट इज योर नेम, मतलब कोई बंदा है उसने मुझसे क्या कहा ये मैं आपको बता रहा हूं गाइस, है ना। उसने कहा, क्या कहा मुझसे, व्हाट इज योर नेम। तो अब मैं आपको कैसे बताऊंगा, ये तो ये भी ऐसा तरीका है कि मैं Direct इस तरीके से आपको बता दूं, he said what is your name, या दूसरा तरीका क्या है गाइस, अपने तरीके से बता दूं Indirect स्पीच में। तो कैसे करेंगे, अब यहां सेड हो जाएगा आस्क्ड में, है ना, ही आस्क्ड, क्या बोलेंगे, ही आस्क्ड। अब कंजंक्शन क्या लगाएंगे, आपको मैंने बताया what is your name, W H family word यहां पर आ गया, तो यही कंजंक्शन बन जाएगा, ही आस्क्ड व्हाट, व्हाट। अब देखो ये स्ट्रक्चर इंटेरोगेटिव स्ट्रक्चर है गाइस, देखो हेल्पिंग वर्ब पहले आ गई है, उसके बाद आपका सब्जेक्ट आया, लेकिन जब मैं इस चीज को आपको बता रहा हूं, ये तो पूछा था मुझसे किसी ने, इसलिए इंटरोगेटिव स्ट्रक्चर में था। अब यही बात मैं आपसे बता रहा हूं, अब सवाल नहीं पूछ रहा हूं, तो इंटरोगेटिव स्ट्रक्चर में नहीं रहेगा, ये नॉर्मल बन जाएगा, असर्टिव सेंटेंस बन जाएगा, है ना। तो व्हाट, अब यहां हम सब्जेक्ट को पहले लिखेंगे, योर नेम का क्या बन जाएगा, योर, योर किससे बना है, यू से बना है, सेकंड पर्सन, यानी सेकंड पर्सन है गाइस, है ना, फर्स्ट पर्सन नहीं सेकंड पर्सन का सब्जेक्ट यू से बना है ना योर, तो ये सेकंड पर्सन किसके हिसाब से चेंज होता है, ऑब्जेक्ट के हिसाब से। और ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पर गाइस, आप बोलेंगे सर सेड टू मी होना चाहिए, है ना, ही सेड उसने कहा, लिखा नहीं किससे कहा, इसका मतलब टू मी यहां पर अंडरस्टूड है, मुझसे ही कहा होगा गाइस, तो टू मी यहां पर अंडरस्टूड है, तो मी के हिसाब से चेंज करेंगे इस योर को, है ना। यू से बना है ना योर, तो मी किससे बनता है, आई से ही मी बनता है, और आई से ही क्या बनता है, माई बनता है, ठीक है ना गाइस, क्योंकि योर क्या है, एक पजेसिव एडजेक्टिव है गाइस, तो यहां पर आई से बना हुआ माई, जैसे यू बना योर तो आई से बना है माई, ठीक है। हम्म। तो he asked what my name is का हो जाएगा वॉज। तो हमने क्या किया गाइस, और ये सिंपल सेंटेंस बन गया, इंट्रोगेटिव सेंटेंस अब वो नहीं रहा। तो ऐसा पूरी डिटेल आपको समझना पड़ेगा। Okay, he asked what my name was, ये आपका बन गया गाइस, क्या बन गया ये, Indirect स्पीच। ऐसे चेंज करते हैं। ओके, अगला सवाल, ही सेड, उसने कहा, do you live in Mumbai, क्या तुम मुंबई में रहते हो। अब ये भी इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, लेकिन कौन सा वाला है, देखो देखो देखो, ये है यस नो इंट्रोगेटिव सेंटेंस है गाइस, है ना। तो यहां पर कंजक्शन हमें इफ या वेदर में से कोई एक लगाना है, तो चलो हम इफ लगा लेंगे। ओके, चलो देखते हैं। ही सेड को क्या कर देंगे, ही आस्क्ड, मैं आपको अब बता रहा हूं, है ना, पूछ थोड़ी रहा हूं। ही आस्क्ड, अब इफ लगाना पड़ेगा, ही आस्क्ड इफ अब सब्जेक्ट क्या था? यू, यू था, तो यू किसके हिसाब से चेंज होता है? सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है, और ऑब्जेक्ट यहाँ पर टू मी, मतलब मी ऑब्जेक्ट है, तो मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है? आई होता है ना गाइस, आई से ही तो बना है, आई मी माई, है ना। ही आस्क्ड इफ आई, और यहाँ लिव लिखा है गाइस, ये डू के साथ लिव लिखा है, मतलब प्रेजेंट सेंटेंस है, प्रेजेंट सिंपल है ना, इंडेफिनिट, प्रेजेंट इंडेफिनिट, ओके। तो इसको हम क्या कर लेंगे? पास्ट में चेंज कर लेंगे गाइस, ओके। हम्म, पास्ट इंडेफिनिट में चेंज करेंगे तो लिव का क्या बन जाएगा? लिव्ड बन जाएगा, okay. Hmm, he asked if I lived in Mumbai, okay guys. तो ऐसे आपको चेंज करना है, ओके ओके ओके। आगे देख लेते हैं गाइस, है ना। इस स्लाइड में देखो, फिर से थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं। ही सेड टू मी, उसने मुझसे कहा, क्या कहा? डू यू लाइक पिज्जा। तो हमने क्या, ही सेड टू मी को हमने कर दिया he asked me, okay, he asked me. अब कंजक्शन क्या लगाएँगे? इफ लगाएँगे, क्योंकि डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड नहीं है, नहीं तो वही लगा देते हैं। He asked me if, subject क्या है? यू है ना, तो यू किससे बनाएगा? इस यू किसके हिसाब से चेंज होगा? सेकंड पर्सन है तो ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा। ये रूल पता है ना, 1 2 3 S O N, second person object के हिसाब से चेंज होता है, है ना। रिपोर्टिंग स्पीच ये है, ये रिपोर्टेड स्पीच, ये सब पिछले लेक्चर में मैंने पढ़ा है, आपको उसको देखना पड़ेगा, otherwise you won't be able to understand this particular video lecture. Okay okay guys, he asked me if, क्या हो जाएगा ये? आई, जैसे यू से बना है, ये यू है ना, तो ये मी के हिसाब से चेंज होगा। यू सब्जेक्ट है तो मी का भी सब्जेक्टिव केस लिखना पड़ेगा, जो कि होता है I. He asked me if I liked pizza, ठीक है, P I double Z A, खत्म। ऐसे करना है गाइस, ओके ठीक है। आगे देख लेते हैं, अब इसको थोड़ा सा मैं इरेज कर लेता हूँ इतना, ओके। ये रूल था, ये रूल याद रखना, 1 2 3 S O N. First person subject के हिसाब से चेंज होता है, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के हिसाब से, और थर्ड पर्सन का जो प्रोनाउन होता है वो बिल्कुल चेंज नहीं होता, ठीक है guys, okay. Fourth, he said to me how did he become cricketer, ठीक है guys. He said to me, he asked me कर देंगे, क्या बोलेंगे? He asked me. Said to को आस्क्ड में चेंज कर लिया क्योंकि इंटरोगेटिव है। अब यहाँ पर देखो डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड यहाँ पर आ गया है, तो इसी को कंजंक्शन बना लेंगे। ही आस्क्ड मी हाउ, अब फिर सब्जेक्ट को पकड़ेंगे, ही, ही का सब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा? ही का सब्जेक्टिव कैसे? He asked me how he, he क्या आपका थर्ड पर्सन का सब्जेक्ट है, तो ही को ही ही रखना है। He asked me how he, अब यहाँ बिकम लिखा है ना गाइस, बिकम, ये बिकम क्या था? डिड के साथ बिकम लिखा है, मतलब वी टू है, ये पास्ट की फॉर्म है, तो इसको हम क्या करेंगे? पास्ट परफेक्ट में चेंज कर देंगे, मतलब हैड प्लस वी थ्री वाला स्ट्रक्चर यहाँ पर आ जाएगा। He asked me how he had become, B E C O M E, become cricketer, okay.
ऐसे आपको कर लेना है। समझ में आ गया होगा आपको। टेंस भी चेंज करना है, प्रोनाउन भी चेंज करना है, कंजंक्शन भी लगाना है ये वाली, और इसका जो स्ट्रक्चर है वो इंटरोगेटिव से बदल के अफर्मेटिव कर देना है। यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब पहले आ रही है, फिर आपका सब्जेक्ट आ रहा है, फिर मेन वर्ब आ रही है। हमने क्या कर दिया, पहले सब्जेक्ट लिखा, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर मेन वर्ब। तो ये सारे चेंजेस आपको ध्यान में रखने होंगे। फिर से देखो, राहुल सेड टू मी, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा पहले राहुल आस्क्ड मी। अब यहाँ पर यस नो में आंसर दे सकते हो, can you win this match, क्या तुम ये मैच जीत सकते हो, यस या नो में आंसर दे सकते हो। तो कंजंक्शन किसको बनाएंगे, इफ को बनाएंगे। और स्ट्रक्चर क्या रखेंगे हम लोग, इसको पास्ट में भी चेंज करेंगे, कैन का कुड हो जाएगा। और जो सब्जेक्ट क्या है, यू, यू सब्जेक्ट है, तो यू सब्जेक्ट जो है सेकंड पर्सन किसके हिसाब से चेंज होगा, चेंज होगा मी के हिसाब से, ऑब्जेक्ट के हिसाब से। तो मी का सब्जेक्टिव केस का क्या बनता है, I. Rahul asked me if I can का हो जाएगा कुड, विन का तो विन ही रहेगा guys, can, could, may, might, shall, should, ये सब मॉडल है। उसके बाद हमेशा क्या आती है, वर्ब की बेस फॉर्म ही आती है, तो विन ही रहेगा। If I could win this match का क्या हो जाएगा, दैट मैच, ये भी हमने देखा था ना, दिस का दैट हो जाता है, एम ई टी सी एच, ये आपका हो गया, ठीक है। ऐसे ही करना है गाइस, आसान है, थोड़ी सी प्रैक्टिस करके देखो। अब सारे सेंटेंस हमने पिछले वीडियो लेक्चर में और इस वीडियो लेक्चर में अभी तक जो मैंने बताया है वो सारे अगर आप अच्छे से देखेंगे तो इन सबको आप चेंज कर पाएंगे, ठीक है। सबको आप कोशिश कीजिए, है ना, और कुछ डाउट आता है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखो टुमारो को हमने टुडे किया हुआ है कंडीशन के अकॉर्डिंग। अगली स्लाइड देखिए, ये सारे के सारे आंसर है, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। ओके, आगे देख लेते हैं। अब देखो guys, direct indirect speech of imperative exclamatory sentence, imperative sentence होते हैं और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होते हैं, उसके बारे में आज हम सीखने वाले गाइस, है ना। देखो इंपेरेटिव सेंटेंस क्या होता है guys, the sentences used for order, advice and request are called imperative sentence. ऐसे सेंटेंस जिसका यूज करके हम किसी को ऑर्डर देते हैं, एडवाइस देते हैं या रिक्वेस्ट करते हैं, उनको बोलते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस। और इनकी शुरुआत ना वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से होती है गाइस, हमेशा आप देखना, है ना। और ये जो आपका जो सेड और सेड टू है वो कंडीशन के हिसाब से अगर ऑर्डर दिया जा रहा है तो ऑर्डर्ड में चेंज हो जाएगा, रिक्वेस्टेड में या अर्ज में चेंज हो जाएगा अगर रिक्वेस्ट कर रहे हो तो। अगर कोई सलाह दी जा रही है तो एडवाइज्ड या सजेस्टेड में आपका चेंज हो जाएगा गाइस, ठीक है। क्या सेड या सेड टू को चेंज करना है। जैसे कि देखो डायरेक्ट स्पीच में क्या दिया है, the man said to the servant water the plants. एक जो मैन है उसने क्या कहा, अपने सर्वेंट से कहा। अब देखो कोई इंसान अपने नौकर से, सर्वेंट से कुछ कह रहा है तो ऑर्डर ही तो देगा ना गाइस, ठीक है। क्या ऑर्डर दे रहा है, वाटर दी प्लांट्स। वाटर क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। वाटर का मतलब तो नाउन भी होता है, मतलब पानी, और वर्ब के फॉर्म में इसका मतलब होता है पौधों को पानी देना, है ना। तो वही बोल रहा है वाटर दी प्लांट्स। तो यहां पर लिखना पड़ेगा आपको इनडायरेक्ट स्पीच में, आपको ऐसा लिखना पड़ेगा, द मैन सेट टू को किस में चेंज कर लेंगे, ऑर्डर्ड, है ना, ordered the servant, the servant.
ठीक है, टू वाटर, इसको मैं क्लीन कर देता हूं, to water the plants. Okay, समझ गया ना गाइस, इतना तो आसान है, है ना। यहां कोई कंजक्शन नहीं लगाना है। जब आपका सेंटेंस इंपेरेटिव है, जब वर्ब की बेस फॉर्म से शुरू हो रहा है, तो टू प्लस वही वर्ब को आपको लिख देना है और फिर ऑब्जेक्ट को भी लिख देना, वाटर दी प्लांट्स। ओके, यहां पर देखो फिर से, the woman said to me please help me cross the road. जैसे प्लीज को देखे इसका मतलब वो वुमन क्या कर रही है, मुझसे रिक्वेस्ट कर रही थी, है ना, तो रिक्वेस्टेड या अर्ज में चेंज हो जाएगा आपका सेड टू, ठीक है। The women, the women requested me, requested me. अब प्लीज के प्लीज लिखा था इसलिए तो मैंने रिक्वेस्टेड मी कर दिया, रिक्वेस्ट में चेंज हो गया। The woman requested me to help. अब मी का क्या हो जाएगा गाइस, फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा, सब्जेक्ट है वुमन और वुमन के लिए प्रोनाउन सी यूज करेंगे, सी सी यूज करेंगे ना, ठीक है। हाँ, तो मी ऑब्जेक्ट की केस है तो सी का ऑब्जेक्ट की केस क्या हो जाएगा, her. The woman requested me to help her cross the road, ठीक है, क्रॉस द रोड, ठीक है, ऐसे आपको करना पड़ेगा गाइस। ओके, ठीक है, समझ गए। अब देखो अगला sentence, the man said to his son don't watch TV too much. अब देखो यहाँ एडवाइस दी जा रही है कि आप टीवी बहुत ज्यादा ना देखो, एक इंसान ने अपने बेटे को कहा, तो यहां पर लिखना पड़ेगा the man, the man advised, advised his son. क्या एडवाइस दिया, डोंट वॉच, तो डोंट को क्या करेंगे, नॉट टू वॉच, नेगेटिव ऐसा बनाना है, not to watch TV too much, समझ गए, ऐसे करना है, ठीक है। Okay, the officer said to the clerk, एक ऑफिसर ने क्लर्क से कहा, क्या कहा, लेट मी नो एवरीथिंग, मुझे सारी चीजें बताओ। तो आपको लिखना पड़ेगा, ऑर्डर ही दिया होगा ना, the officer ordered, ordered the clerk, the clerk to let me का हो जाएगा हिम नो एवरीथिंग, एवरीथिंग, ठीक है, लिख लोगे, ऐसे ही करना है गाइस। ओके, आगे देख लेते गाइस। अब फिर से एक सवाल है, आई सेड टू देम, मैंने उनसे कहा let me do this job alone, है ना, तो मैं बोलूंगा आई सेड टू का टोल्ड, टोल्ड भी में भी चेंज कर सकते हो, टोल्ड देम या रिक्वेस्टेड देम भी बोल सकते हैं। I told them to let, to let me do that job, क्या हो जाएगा, दैट जॉब अलोन, ऐसे करना। आप बोलोगे सर मी का तो मी क्यों रहा? देखो मी आपका फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट है और इस फर्स्ट पर्सन जो आपका है वो सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा। सब्जेक्ट है आई, सब्जेक्ट क्या है आई, सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा ना। और मी लेट वर्ब का ऑब्जेक्ट बनाए तो आई का भी ऑब्जेक्टिव केस ही लिखेंगे और आई का ही तो ऑब्जेक्टिव केस है मी, तो मी में कोई चेंज हो ही नहीं पाया। I told them to let me do that job alone, ठीक है, ओके। अब ऐसे ही कुछ एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होते हैं गाइस, है ना, जैसे कि expression of joy, exclamatory sentence जिसमें आप सडनली अपनी इमोशन का, अपनी फीलिंग्स को आप सडनली शो करते हैं जिस सेंटेंसेस के थ्रू, उसको बोलते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। जैसे आपके इमोशन ऑफ जॉय मतलब खुशी का इजहार करना है, इमोशन ऑफ सॉरो दुख का इजहार करना है, इमोशन ऑफ रिग्रेट पछतावे का, इमोशन ऑफ अपलॉज शाबाशी देना है किसी को, है ना, और सरप्राइज और वंडर, आप सरप्राइज हो गए, आप बिल्कुल वंडर में आ गए, आश्चर्यचकित हो गए, तो ऐसे अपने इमोशन को एक्सप्रेस करना है गाइस, तो आप एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस का यूज करते हैं। और यहाँ पर आपका सेड और सेड टू चेंज हो जाता है according to situation, exclaimed with joy, exclaimed with sorrow या exclaimed with regret, according to situation आप लिख लेते हैं। एक्सक्लेम का मतलब होता है कहना, है ना, विद जॉय मतलब खुशी से कहना, एक्सक्लेम्ड विद सॉरो मतलब दुख के साथ कहना, दुख के साथ चीजों को प्रकट करना, ओके। एक्सक्लेम्ड विथ रिग्रेट का मतलब क्या हो गया, पछतावे के साथ चीजों को प्रकट करना। तो ये सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप समझ पाएंगे। देखो आगे देख लेते हैं गाइस, है ना। देखो पहला Direct इसमें जो क्या है, द मैन सेड, एक व्यक्ति ने कहा, क्या कहा, alas my friend is dead, हे भगवान मेरा दोस्त क्या हो गया, डेड हो गया, यही बोला जा रहा है। तो ये मतलब यहाँ क्या हो रहा है, दुख का इजहार कर रहा है, रिग सॉरो को शो कर रहा है वो अपने, है ना, ठीक है। तो यहां पर क्या लिखना पड़ेगा, the man, the man said को हम क्या लिखेंगे, एक्सक्लेम्ड, क्या लिखेंगे, exclaimed with sorrow, S O double R O W, sorrow, that, अब दैट कंजंक्शन यहां लगाना पड़ेगा, that my friend is dead, that my का क्या हो जाएगा, his friend, that his friend is dead का क्या हो जाएगा, वॉज डेड, वॉज डेड। ये सारी चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है, ओके। आगे देख लेते हैं। The boy said, the boy said hurray we won the match, हम मैच जीत गए, तो खुशी का इजहार कर रहा है, तो यहां पर लिखना पड़ेगा the boy, the boy exclaimed, exclaimed with, with joy, मतलब जॉय के साथ, खुशी के साथ उन्होंने कहा that we won the match, तो यहां पर लिखना पड़ेगा दैट दे, वी का हो जाएगा दे, वॉन वर्ब की सेकंड फॉर्म है ना, तो यहाँ पर पास्ट सिंपल है, पास्ट इंडेफिनिट बोल सकते हो आप, तो पास्ट परफेक्ट में चेंज हो जाएगा, that they had won the match. ठीक है गाइस, ऐसे आपको लिखना पड़ेगा। The boy exclaimed with joy that they had won the match, ऐसे आपको लिखना है। ओके, आगे he said what an interesting story it is, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा he exclaimed, he exclaimed with surprise, with surprise guys, उसको सरप्राइज के साथ बोल रहा है ना, what an interesting story it is, है ना, ये स्टोरी कितनी अच्छी है। तो he exclaimed with surprise that the story, the story is का हो जाएगा वॉज, वॉज वेरी इंटरेस्टिंग, ऐसे आप लिख सकते हैं ना, या ऐसा भी लिख सकते हो he exclaimed with surprise that it was a very interesting story, ऐसा भी आप इसको लिख सकते हो, ये भी तरीका सही है। ओके गाइस, देखो अगली स्लाइड देख लेते हैं। देखो क्या है, द मैन सेड, एक इंसान ने क्या, what a nonsense it is, तो आपको यहाँ, यहाँ चेंज करना पड़ेगा, the man exclaimed, exclaimed with anger, with anger, गुस्से से कहा ना, anger, that it was, it was a great, a great nonsense, खत्म। आप बोलोगे सर वेरी क्यों नहीं लगा? देखो वेरी क्या होता है, एक एडवर्ब होता है, वो नाउन को क्वालिफाई नहीं करता, वो एडजेक्टिव या अल-, दूसरे एडवर्ब को क्वालिफाई करता है। यहाँ नॉनसेंस एक नाउन के जैसे काम कर रहा है, नाउन को क्वालिफाई करने के लिए एडजेक्टिव की जरूरत है, तो वेरी नहीं लगाएँगे हम, ग्रेट लगाएँगे। अब वेरी या ग्रेट लगाना क्यों जरूरी? क्योंकि ये जो एक्सक्लेमेशन मार्क है ना, ये थोड़ा सा ज्यादा स्ट्रेस डालने की कोशिश कर रहा है, तो अब बिना एक्सक्लेमेशन मार्क के अगर आपको स्ट्रेस डालना है तो वेरी या ग्रेट ऐसा कोई वर्ड आपको लगाना पड़ेगा इस। Okay, the teacher said how stupid this question is, तो आपको लिखना पड़ेगा the teacher, the teacher exclaimed, exclaimed with, देखो एंगर के साथ बोल रहे हैं, विद एंगर, या ऐसा ही बोल सकते हो द टीचर एक्सक्लेम्ड एंग्रीली, है ना, या with anger that, that the question, this question क्या हो जाएगा, दैट क्वेश्चन, दिस क्वेश्चन का क्या कर देंगे हम, दैट, दैट, दैट क्वेश्चन इसका हो जाएगा वॉज वेरी स्टूपिड, है ना, that question was very stupid, ऐसे लिखना है गाइस, ठीक है, ओके। हाँ, he said oh what an idea, तो आपको लिखना पड़ेगा ही एक्सक्लेम्ड विद सरप्राइज होके बोल रहा है ना, बिल्कुल आश्चर्य से, surprise, surprise that the idea, that an idea, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा the idea was very nice. ये थोड़ा सा अलग बन रहा है लेकिन ऐसा ही बनेगा। तो he exclaimed with surprise that the idea was very nice. Okay, आगे देख लेते हैं। अब देखो गाइस, ऑप्टेटिव सेंटेंस क्या होते हैं? ऐसे सेंटेंस जिसकी मदद से आप प्रे करते हैं, प्रार्थना करते हैं ईश्वर से, कुछ विश मांगते हैं, कुछ दुआ करते हैं किसी के लिए, या बिड का मतलब क्या होता है, अलविदा कहते हैं किसी को, विदा लेते हैं किसी से, ना, नमस्ते करते हैं, आप गुड नाइट जब बोलते हैं, आप गुड बाय बोलते हैं, तो विदाई तो करते हैं इस प्रकार से। सोने से पहले आप विदा करते हैं किसी को तो क्या बोलते हैं, गुड नाइट बोलते हैं। घर से कहीं बाहर निकलते हैं तो बाय बोलते हैं। तो ये इस टाइप उसको बोलते हैं बिड करना, है ना। ओके, टू प्रे विश, तो यहाँ पर क्या होता है, सैड या सेड टू चेंज होता है आपका प्रेड में, विश्ड में, कॉन्ग्रेचुलेटेड में, थैंक्ड में और बिड, मतलब विदाई, विदाई के टाइम बिड का यूज करते हैं। ये सब वी टू फॉर्म है, है ना, वर्ब की। ओके, चलो आ जाएगा समझ में, ये सब एग्जाम्पल कर लो। ही सेड टू हर, उसने उससे कहा, क्या कहा, congrats on your great victory, मतलब बधाई दिया, कॉन्ग्रेचुलेट किया। तो यहाँ पर सेड टू हो जाएगा कॉन्ग्रेचुलेटेड में, ही congratulated her, he congratulated her on your का क्या हो जाएगा गई गाइस, यू सेकंड पर्सन है ना, तो ऑब्जेक्ट के हिसाब से हर है, हर लिखा हुआ है, तो क्या हो जाएगा, हर ग्रेट विक्ट्री, हर ही रहेगा। He congratulated her on her great victory, ऐसे चेंज करना है। Okay, he said good morning Ayush, उसने कहा गुड मॉर्निंग आयुष, तो यहाँ पर क्या किया उसने, विश किया ना, ही विश्ड आयुष, उसने किसको विश किया, आयुष को, तो यहाँ आयुष लिखना पड़ेगा, ही विश्ड आयुष, क्या विश किया, गुड मॉर्निंग, यहाँ पर लिखना पड़ेगा गुड मॉर्निंग, बस ऐसे करना है। Seema said to her father, क्या कहा, गुड नाइट या गुड बाय, गुड नाइट बोलो या गुड बाय बोलो, मतलब आप क्या कर रहे हैं, बेड कर रहे हैं किसी को, है ना। तो यहाँ पर आएगा सीमा, बिड की सेकंड फॉर्म है बेड, है ना, Seema bade, B A D E, bade her father, क्या? गुड नाइट या गुड बाय, ऐसे आप बना सकते हैं जो भी है। We said to all of them thanks for your generosity, मतलब हमने क्या किया, थैंक किया किसी को, थैंक यू कहा, यहाँ पर लिखना पड़ेगा we thanked all of them, क्या हो गया, देम लिखना था ना, okay, all of them for your का क्या हो जाएगा, देयर जेनरोसिटी, ऐसे करना है okay. Mister Sharma said to all his guests you are welcome. You are welcome बोला मतलब वेलकम किया, तो यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा मिस्टर शर्मा सेड टू का क्या हो जाएगा, वेलकम्ड। वेलकम्ड किसका वेलकम किया भाई, ऑल हिज गेस्ट्स। ये ऐसे ही बनेगा वैसे, है ना, कुछ, कुछ पैटर्न आपको कॉमन सेंस लगाकर भी सॉल्व करने पड़ेंगे। यहाँ पर देखो आखिरी के दो, he said to Mayank may you succeed in life. उसने मयंक से कहा कि तुम अपने जिंदगी में क्या बनो, सफल बनो। तो यहाँ प्रे की जा रही, किससे, मयंक से नहीं, गॉड से। तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा he prayed, P R A Y E D, prayed. Prayed के बाद आपको कुछ लिखना नहीं है, गॉड से कर रहे हैं वो तो अंडरस्टूड है, गॉड से ही प्रे करते हैं, मयंक के लिए कर रहे हैं, मयंक से नहीं कर रहे हैं ना। ही प्रेड दैट, उसने क्या प्रे किया, दैट मयंक क्या किया कि मयंक को क्या हो जाए भाई, मयंक मे का माइट हो जाएगा इस Mayank might, M I G H T, might succeed in life, in life, ये चीज आप समझ पा रहे हो ना। He prayed that Mayank might succeed in life. May का पास्ट क्या हो जाता है, माइट हो जाता है गाइस, ठीक है ना, ओके। और आपको पता है ये जो may you succeed in life, may you live long, may God, may, uh, God help you, इस टाइप के सेंटेंस क्या होते हैं, ऑप्टेटिव सेंटेंस जो प्रे करते हैं ना, ये सारे ऑप्टेटिव ही है। ही सेड, उसने कहा मे यू लिव लॉन्ग, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा he prayed, he prayed, he prayed that you का क्या हो जाएगा, ये तो सेकेंड पर्सन सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है। ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पर, टू मी, उसने कहा मुझी से कहा होगा, तो मी का सब्जेक्ट क्यों किस क्या बन जाएगा, I. He prayed that I, may का क्या हो जाएगा, माइट लिव लॉन्ग, खत्म गाइस। तो इस टाइप से आपको बनाना है गाइस। तो इसको आप दोबारा देखिए इस वीडियो लेक्चर को, तो आपको और क्लैरिटी आ जाएगी। तो सारी चीजें फिनिश हो चुकी है गाइस, है ना। तो दो वीडियो लेक्चर में मैंने सारा का सारा नरेशन ऑल टाइप के सेंटेंस को कवर करके फिनिश कर दिया। You will have to practice a lot to get command in this particular topic guys, okay. तो, uh, try to watch the same video one time, two time, है ना, till you get better understanding. Okay, thank you very much my dear students.